दोस्तों वीडियो को शोट बनाने के लिए और आपका टाइम सेफ करने के लिए मैंने यहां पर एक टेबल बना रखा है जहां पर मैंने कैटागरी में फ्रोट और वेजिटेबल है और सब कैटागरी में फ्रोट और वेजिटेबल है प्रोडेक्ट हमारे पास बनाना एपल ह रहे हमें हमारे पास PCS की सेल और काटन की सेल कितनी होई अगर आप normal कोई साम फार्मॉला यहां पर लगाएं तो मुझे मुलों करना है कि total number of pieces कितने सेल हुए है और total number of cartons कितने सेल हुए है तो यह मुलूम करने के लिए मैं यहां पर यूद करूँगा some if का formula तो as equal का sign enter करूँगा उसके बाद some if enter कर दूँगा तो मेरे पास some if का formula जैसे ही some if का formula open होता है तो यह हमें सबसे पहले कहता है range को select कर ले तो मैंने pieces and cartons के sales को नकलना है तो इसका range को मैं select कर लेता हुँ उसके बाद कॉमा लगा देता हूँ उसके बाद उसके बाद Criteria बोल रहा है Criteria select करें, तो मैं पीसिस को select कर लेता हूं, उसके बाद कॉमा लगा देता हूं, और फिर Sum की Range को select कर लेना है, जैसे मैं Sum की Range को select करके Bracket को Close करता हूं, लीजिए हमारा Formula complete हो गया है, आप जोरूँत है बाद कि जैसे ही मैं enter करता हूं, कि मेरे पास results समने आ जते हैं इसी formula को मैं drag down कर दूं तो मेरे पास cartons की sales भी आ जती है तो मेरे पास यहाँ पर pieces की sales 50 आई है और cartons की sales यहाँ पर मेरे पास 40 आई है तो इसको मैं zoom in करके आपको दिखाता हूँ ताकि आप अच्छी तरह से understand कर सके तो दोस्तो जब भी आपको कोई criteria पर total नकालना हो जिसमें pieces की different sale नकालनी हो carton की sale different नकालनी हो I mean separate separate नकालनी हो तो आप सामें इसका formula यूज करें यह बहुत ही magical formula है इस formula की मतलब से आप बहुत सारी different type की sum नकाल सकते हैं मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंदाई होगी अगर आपको वीडियो पसंदाई है तो like करना पिलकूं मत भूजिए